अगर आप द्वानी को स्पर्ष करते हैं तो आप स्रिष्टी को छूराय होते हैं अगर आप किसी शब्द को स्पर्ष करते हैं तो आप बस इंसान की मनो वैज्ञानिक संरचना में प्रवेश करते हैं ध्वानी की शक्ती को कम ना समझें इसका हर चीज पर असर होता है मंत्र ध्वानियों का एक सैयोजन या मेल है अगर आप सैयोजन का ठीक से उचारण करते हैं तो यह आप के लिए स्रिष्टी के अंदर एक द्वार खोल देगा नमस्कारम सद्गुरू मंत्रों का कोई अर्थ नहीं होता देखें मंत्र के दो आयाम होते हैं मंत्रों से कोई अर्थ रखने की उम्मीद नहीं की जाती इस परमपरा में विभिन प्रकार के मंत्र हैं दुर्भागे से जो मंत्र सामान्य रूप से जाने जाते हैं उनके अर्थ दिये गए हैं ताकि लोग इन से जुड़ सकें क्योंकि बहुत से ऐसे मूर्ख लोग हैं जो ऐसी किसी भी चीज के साथ शामिल नहीं हो सकते जो अर्थ हीन हो इसलिए वो सूर्योद ए सूर्यास्थ, चंद्रमा, पूर्णिमा हर चीज से वो चूप जाते हैं क्योंकि उनका कोई मतलब नहीं है पूर्णिमा का क्या मतलब है कोई मतलब नहीं है आगर आप प्यार में हैं, सिर्फ तभी इसका काफी मतलब होता है, वरना ये है क्या, कुछ नहीं, इसके कोई माइने नहीं है, इसका मतलब है कि ये उप्योगी नहीं है, तो इस धर्ती पर सारे बेवकूफ केवल काम की चीज़ें ही करेंगे, हाँ, क्योंकि उनके पास जीवन को और जीवन के कई पहलूओं को पहचानने की कोई बुद्धिमत्ता नहीं है, ऐसा इसलिए नहीं है, क्योंकि आपने इनके साथ एक बेवकूफी के माइने जोड़ दी हैं, ये वैसे भी मौझूद है, आपसे परे इसका अस्तित्व है, ये केवल अर्थ पून्द चीजें करेंगे, वो बुद्धि जी भी हो सकते हैं, लेकिन जीवन के प्रतिमूर्ख, उन्हें जीवन की कोई समझ नहीं है, अगर आपके पास जीवन की समझ है, तो आप देखेंगे कि वो सबसे अर्थहीन चीजें ही हैं, जो वाकई आपको जीव द्ध्वनी, आप हमारे संगीत में भी इसे देखेंगे, यक्ष कारक्रम अभी समाप्त हुआ है, और हमारे कई लोग जो अर्थ खोज रहे थे, वो पूरी तरह से उप गए थे, क्योंकि वो 40 मिनिट तक आला आप कर रहे थे, कुछ तो कहिए, कम से कम शिव, शंभो, कुछ क्योंकि ये ध्वनी के बारे में है, ऐसा क्यों है कि एक शब्द से जिसका कोई अर्थ है, ध्वनी इतनी ज्यादा महत्वपून है, अर्थ इंसान के दिमाग में बने है, ध्वनी स्रिष्टी का सार है, अगर आप ध्वनी को स्पर्च करते हैं, तो आप स्रिष्टी को छू अगर आप किसी शब्द को स्पर्श करते हैं, तो आप इनसान के सिर्फ मनोवैग्यानिक संरचना में प्रवेश करते हैं। इनसान की मनोवैग्यानिक संरचना मुख्य रूप से एक खास तरह का पागलपन है। हम इसका आनंद ले सकते हैं, हम इसका इसका इस्तिमाल कर सकते हैं, लेकिन वास्तव में ये खास किस्म की कालपनिक व्यवस्था है ध्वनी स्रिष्टी का एक मूल भूत पहलू है अगर ध्वनी पर आपकी महारत है तो एक खास तरीके से आपको स्रिष्टी पर महारत हासिल है क्योंकि स्रिष्टी ध्वनियों का बस एक जटल सम्मेलन है ये स्रिष्टी का खाका है लेकिन अर्थ इंसानी चीजे हैं आप जानते हैं कि एक ही शब्द के अलग-अलग भाषाओं में अलग-अलग मायने होते हैं यहां तक कि भारत में भी आप ये जानते हैं एक ही शब्द के अलग-अलग मायने होना इसलिए है क्योंकि ये पूरा इंसान के द्वारा गड़ा गया है ध्वनी गड़ी हुई नहीं है द्वनी सृष्टी का हिस्सा है, ध्वनी अस्तित्व का हिस्सा है, ध्वनी सृष्टी के स्रिजन का हिस्सा है अभी पूरी सृष्टी एक खास तरीके से स्पंधित हो रही है आप इसे सुन नहीं सकते, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता लेकिन But the words and meanings are human making शब्द और अर्थ इंसान के बनाय हुए हैं सिर्फ एक साजिश के रूप में इसके माइने हैं जब मैं साजिश कहता हूँ तो क्या आप सुनते हैं कि जिंगूर क्या कह रहा है वो क्या कह रहा है आप नहीं जानते लेकिन वो बात कर रहे हैं वो भी आपकी तरह ही है, उन में से कुछ बस ध्वनी पैदा कर रहे हैं, केवल आलाप कर रहे हैं, सिर्फ ध्वनी, केवल ध्वनी का आनंद, सृष्टी का आनंद लेने का एक माइने में मतलब है उसकी ध्वनी का आनंद लेना, अगर आपके पास सुनने के लिए उत्सुकता नहीं है, तो आप असल में सृष्टी के किसी भी पहलू का आनन्द नहीं ले सकते, आप सिर्फ अपने सिर में चल रहे मनो वैज्ञानिक धांचो का आनन्द लेंगे, तो यही कारण है कि ज्यादतर इंसान बोलना चाहते हैं, ज्यादतर समय वो बाते करना चाहते हैं, क्योंकि उन्हें अर्थ निकालने हैं, बस मौन या ध्वनी, दोनों ही बहुत अभिबूत करने वाले होते हैं, इसलिए जब हम आध्यात्मिक प्रक्रिया कहते हैं, तो पहली चीज है, मौन, अगर आप मनो वैज्ञानिक रूप से बहुत स्थिर हैं, तो हम कह सकते हैं, ठी ठीक है, तीज दिन कमौन, साथ दिन कमौन, अगर आप मनो वैज्ञानिक रूप से नाजुक हैं, तो हम कहेंगे ठीक है, ठीक है, तीन दिन में भी लोग पागल हो जाते हैं, हम कहेंगे ठीक है, आधा दिन कमौन, दोपहर तक कमौन, उसके बाद आप बगबग करें, आम त वो बिना किसी अर्थ के बात करते रह सकते हैं. अब अगर आप एक चड़िया हैं, तो हम आपको माफ कर देंगे. अगर आप ये हैं, तो हमारी लेखी होगा. ये अगर आप एक संगीत कार हैं, तो आपका वेर्थ ध्वनिया करना ठीक होगा. अगर आप बोल रहे हैं तो आपसे कुछ अर्थ पून कहने की उमीद की जाती है तो मंत्र को कहना नहीं है बस इसका जाप करना है जाप के माइने है कि ये जाप ध्वनी का होता है अर्थ का नहीं भाशन का अर्थ होता है शब्दों का अर्थ होता है लिखित शब्द और बोले गए शब्द, जाप से अर्थ का संबंद नहीं है, जाप बस एक ध्वनी है, एक गूंज है, तो अगर आप अर्थ नहीं जानते, तो मेरी राय से ये जाप करने का सबसे अच्छा तरीका है, बस पूरी तरह से ध्वनी के साथ शामिल होकर इसका अर्थ होना जरूरी नहीं है, आप इसे जो चाहें अर्थ दे सकते हैं, जिस भी अर्थ से आप शुरुआत करना चाहें, क्योंकि अर्थ के बिना आप इसमें शामिल नहीं हो सकते, लेकिन एक बार जब आप जान जाते हैं कि कैसे शामिल होना है, तो आपको इसे कोई पाड़ के उपर किसी चीज के साथ बैठे एक आदमी की कलपना कर रहे हैं और उसके आसपास कुछ हो रहा है। नहीं। शुरुआत में अगर यही एक मातर तरीका है जिससे आप इसमें शरीख हो सकते हैं तो आप शिवकाशी वाले कैलेंडर को देख सकते हैं। ठीक है। एक शिव आते हैं तो मैं उन्हें तमामों पार पुकार रहा हूँ। अगर वो आते हैं तो उन्हें अंदेखा कर दीजे। क्योंकि मंत्र के बारे में ये चीज नहीं है। मंत्र ये है कि आप खुद को ध्वनी में शामिल करते हैं क्योंकि आप स्वयम, आपका भौत एक अधिक विशाल ध्वनी तक पहुँचने का जरिया बन जाए, जिसे आप ब्रह्मांड कहते हैं। ध्वनियों की एक अधिक विशाल व्यवस्था की प्रकृती ब्रह्मांडी है। अब आप कुछ मौलिक ध्वनियों का एक खास क्रम में उप्योग करते हैं। आपको पता है तिजोरी में, तालों में, तालों को कॉंबिनेशन ताला कहा जाता है तो आपको इसे खोलने के लिए इसका सही तरीका या क्रम पाना होगा तो मंत्र एक कॉंबिनेशन है अगर आप सही कॉंबिनेशन पा जाते हैं तो ये आपके लिए स्रिष्टी के अंदर एक द्वार खोल देगा। अर्थ हैम नहीं है। आप इसे जो भी अर्थ देते हैं, कितना भी उचा या नीचा आपको लगता है कि अर्थ हैं। असल में अर्थ एक गड़ी हुई चीज है। ये एक मनोवैग्यानिक प्रक्रिया है। इसका कोई अस्तित्वगत अर्थ नहीं है। किसी शब्द का कोई अस्तित्वगत अर्थ नहीं है। अभी हम जो भी हिंदी शब्द बोल रहे हैं, उसका पेड़ों के लिए कोई मतलब नहीं है। लेकिन अगर आप असल में आजमा सकते हैं, ये प्रयोक किये गए हैं, अगर आप यहां बैठकर खुपसूर्ती से गाते हैं, मैं वो नहीं कर सकता, लेकिन अगर हम यहां बैठकर वाकई में गाते हैं, ठीक से, आ… तो पेड़, पेड़ फूलों से भरा हुआ है, ये यक्ष क कारण हो सकता है, ठीक है? बारिश ने इसमें मदद की है, लेकिन ध्वानी की शक्ती को कम न समझे ध्वानी की शक्ती को कम करके न आके, इसका हर चीज पर असर होता है, यह अगर आप एक मंत्र का जाप करते हैं, तो पेड' इसका उत्तर दे सकता है, अगर अगर आप संगीत गाते हैं, तो ये उत्तर दे सकता है। अगर आप बस एक विचार पैदा करते हैं, तो वो इसका जवाब दे सकता है। लेकिन अगर आप बोलते हैं, तो ये रिस्पॉंड नहीं करेगा। ये पेड के साथ सच है, ये चैतन्य के साथ भी सच है।